हेलो दोस्तों, welcome to Uttarakhand GK very easy tricks. और आज की इस वीडियो में पढ़ेंगे हम Uttarakhand Van Daroga crash course Part-5 के बारे में। तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, उत्तराखण्ड वन दरोगा का एग्जाम आपका बहुत जल्द हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट जो आयोग का कैलेंडर आने वाला है उसी कैलेंडर में आपका वन दरोगा का एग्जाम होने की पॉसिबिलिटी है और उसी के रिगार्डिंगली हम उत्तराखंड क्रैश कोर्स की ये सीरीज चला रहे हैं जो कि वन दरोगा हेतु इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये हमारा आज पार्ट 5 है दोस्तों, पार्ट 5 है। इससे पहले पार्ट 4 तक हम अपलोड कर चुके हैं, अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो जरूर देख लीजिएगा। तो जैसी ये हमारी सीरीज है दोस्तों, इसमें हम डेली 40 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के आसपास डिस्कस अप करते हैं जो कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इसी के साथ साथ इन्वायरमेंट या फिर एग्रीकल्चर के कुछ क्वेश्चंस उसमें मिक्सअप होते हैं, ठीक है। और ये जो सीरीज है दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि बुक्स तो आप फॉलो कर रहे होंगे, एनसीईआरटी से आप पढ़िए और क्वेश्चन की प्रैक्टिस कीजिए दोस्तों, क्योंकि साइंस में मेन आपके पढ़ने के साथ साथ आपके कॉन्सेप्ट काफ़ी स्ट्रांग होने चाहिए, ठीक है, क्योंकि एग्जामिनर किसी भी प्रकार से किसी भी कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंगली आपसे प्रश्न पूछ सकता है, ठीक है। तो एनसीईआरटी तो सबसे पहले आपको रीड करनी करनी है, साथ ही अदर सब्जेक्ट भी आपको उसके साथ साथ में जो सिलेबस के टॉपिक है उनको भी रीड करते हुए चलना है। अब बहुत सारे दोस्त मुझसे कह रहे हैं कि सर आप एग्रीकल्चर की वीडियो बनाइए वन दरोगा के लिए। तो देखिए दोस्तों, आपने वन दरोगा का सिलेबस देखा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि आपने वन दरोगा का सिलेबस देखा, अगर आपने वन दरोगा का सिलेबस नहीं देखा है तो सबसे पहले उसका सिलेबस देखिए, ठीक है। अगर आप एग्रीकल्चर की बात करते हैं तो एग्रीकल्चर का वहां पर मात्र एक टॉपिक है दोस्तों, कौन सा? फूड, फूड। और ये टॉपिक भी ऐसा है दोस्तों, अगर आप इनके इंटरनली जो पॉइंट्स दिए हैं उनको पढ़ेंगे तो ये बायोलॉजी के पॉइंट फूड के अंतर्गत दिए गए, ठीक है। तो एग्रीकल्चर सब्जेक्ट की तो मेरे ख्याल से कोई पर्सनली जरूरत नहीं है दोस्तों पढ़ने की, ठीक है। एग्रीकल्चर से ज़्यादा से ज़्यादा आपके क्वेश्चन आएंगे भी तो 5 क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि अगर आप सिलेबस पढ़ें तो सिलेबस में साफ साफ वहाँ पे एग्रीकल्चर का कुछ भी नहीं दिया गया, दिया गया ninth and tenth NCERT science, ठीक है, वो आपको पढ़ना है। और एग्रीकल्चर का मात्र एक टॉपिक है, कौन सा? फूड वाला, ठीक है। तो उसके जो इंटरनली पार्ट है वो भी आपको हाई स्कूल की जो हमारी बुक है एनसीईआरटी उसमें आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा डिटेल्स जाने की जरूरत है नहीं। एग्रीकल्चर में कुछ आप एक्स्ट्रा सिम्टम या करंट अफेयर से रिलेटेड पॉइंट्स पढ़ सकते हैं उस टाइम पे, या इकोलॉजी, या जो हमारा मेनली दोस्तों उसमें पोर्शन है इन्वायरमेंट को ऐड किया गया है, ठीक है। तो इन्वायरमेंट भी हमें पढ़ना है, इसी कारण हम इन्वायरमेंट के भी क्वेश्चन यहाँ पे कलेक्ट करते हुए चल रहे हैं, ठीक है। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे। अब आप ये नहीं कहेंगे कि सर एग्रीकल्चर कराइए, देखिए सिलेबस के अनुसार पढ़िए, जो सिलेबस दिया गया उसके अनुसार पढ़िए। अगर आप एग्रीकल्चर पढ़ना चाहते हैं तो फिर आपकी इच्छा है, ठीक है। और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो आप सभी लोग से निवेदन है चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें दोस्तों, ताकि हमें भी आगे और भी वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। तो आज की हमारी पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि आयोडीन तथा पोटेशियम क्लोराइड के मिश्रण से आयोडीन को किस प्रक्रिया के द्वारा अलग किया जाता है। और ये सभी क्वेश्चन दोस्तों अभी तक जो भी आपको ईजी टाइप के लग रहे होंगे ये प्रीवियसली एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। तो आयोडीन तथा पोटेशियम क्लोराइड के मिश्रण से आयोडीन को किस प्रक्रिया के द्वारा अलग किया जाता है, तो ऊर्ध्वपातन, जिसे हम सब्लिमेशन कहते हैं दोस्तों, इस प्रक्रिया के द्वारा आयोडीन क्लोराइड और पोटेशियम क्लोराइड से आयोडीन को अलग किया जाता है, ठीक है। और ऊर्ध्वपातन क्या होता है दोस्तों, यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें कोई भी हमारा ठोस पदार्थ बिना द्रव अवस्था में बदले ही सीधे गैस में कन्वर्ट हो जाता है, यानी कि, ठीक है, सॉलिड से सीधे गैस अवस्था में जो चीज हमारी चेंज होती है उसी को बोलते हैं हम क्या, ऊर्ध्वपातन, ठीक है। तो उसी प्रकार की प्रोसेस ये भी रहती है। आप सॉलिड से गैस का एक एग्जाम्पल, अगर आप ऊर्ध्वपातन का एक एग्जाम्पल देखें तो कपूर, कपूर जो आप कपड़ों में डालते हैं, ठीक है, तो सॉलिड फॉर्म में आता है लेकिन वो गैस की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। दूसरा हमारा प्रश्न है कि फायर एग्जिट के लिए किस प्रकार के ग्लास का प्रयोग किया जाता है या किस प्रकार के कांच का प्रयोग किया जाता है, तो वायर्ड गैस या वायर्ड ग्लास, ठीक है, वायर्ड जो हमारा कांच होता है उसका प्रयोग किया जाता है फायर एग्जिट के लिए। नेक्स्ट है दोस्तों कि सिनेबार किस धातु का अयस्क है, ठीक है, तो सिनेबार दोस्तों मरकरी धातु का अयस्क है, किसका, मरकरी धातु का। या तो इस प्रश्न को इस प्रकार से भी आपसे पूछ सकता है कि मरकरी धातु को निम्न में से किससे प्राप्त किया जा सकता है, तो सिनेबार से, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको जरूर याद रखना है, अयस्क वाला क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि सोलर सेल किस सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक है, जो हमारा सोलर सेल होता है वह किस प्रिंसिपल पर कार्य करता है, तो वो फोटोवोल्टिक सेल का जो प्रिंसिपल है हमारा, यानी कि प्रकाश विद्युत प्रभाव के ऊपर ये काम करता है, ठीक है। किस प्रिंसिपल पर काम करता है सोलर सेल, तो प्रकाश विद्युत प्रभाव यानी कि फोटोवोल्टिक सेल के प्रिंसिपल पर यह काम करता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा, और सोलर सेल किस प्रकार का एक सोर्स है दोस्तों, यह ऊर्जा का एक गैर परंपरागत स्रोत है, ठीक है, गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है, ठीक है, यानी कि जिसका प्रयोग हम आगे भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है लोहे का सबसे शुद्ध रूप कौन सा है, यह क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो लोहे का सबसे शुद्ध रूप है दोस्तों क्या, रॉट आयरन, ठीक है, जिसे हम पिटवा लोहा कह के भी जानते हैं, क्या, पिटवा लोहा। लोहे का सबसे शुद्ध रूप कौन सा है, पिटवा लोहा। क्यों पिटवा लोहा क्यों दोस्तों, क्योंकि इसमें जो कार्बन का परसेंटेज रहता है ना वो बहुत कम रहता है। अगर कार्बन का परसेंटेज कम है तो इसका मतलब आयरन का परसेंटेज इसमें ज्यादा रहता है, ठीक है। अब इसी प्रकार से आपसे एक प्रश्न और पूछ लेगा कि कार्बन का सबसे शुद्ध रूप कौन सा है, तो कार्बन का सबसे शुद्ध रूप है दोस्तों कौन सा, एंथ्रेसाइट। एंथ्रेसाइट कोयला दोस्तों कार्बन का सबसे शुद्ध रूप है, 80 टू 90% इसमें कार्बन पाया जाता है, ठीक है। और वहीं कार्बन का सबसे अशुद्ध या सबसे बेकार रूप कौन सा है, वो है दोस्तों पिटुआ कार्बन, ठीक है। पिटुआ जो हमारा कार्बन होता है, ठीक है, वो हमारा सबसे लोएस्ट रूप होता है। इसी कारण जो लोहे का हमारा सबसे शुद्ध रूप है रॉट आयरन, और कार्बन का सबसे शुद्ध रूप है क्या, एंथ्रेसाइट, ठीक है। तो ये आपको जरूर याद रखना है, ठीक है। और ये ढलवा नहीं होगा, यहाँ पे पिटवा कर लीजिएगा आप। नेक्स्ट प्रश्न है कि किस अधातु का प्रयोग जीवन को बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो देखिए ऑक्सीजन दोस्तों सबसे ज्यादा जरूरी है हमारे लिए, ठीक है। तो ऑक्सीजन जो अधातु है उसका प्रयोग जीवन को बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। वायुमंडल में भी 21% के आसपास ऑक्सीजन पाई जाती है। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि दूसरा सबसे हल्का तत्व कौन सा है आवर्त सारणी का, ठीक है। और यह क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि पहला सबसे हल्का तत्व तो सभी लोगों को पता होता है क्या होता है, हाइड्रोजन आवर्त सारणी का सबसे पहला हल्का तत्व होता है। लेकिन यहाँ पर पूछा गया कि दूसरा सबसे हल्का तत्व कौन सा होता है, यह होता है हीलियम, ठीक है। अब यहां से भी एक प्रश्न आता है दोस्तों कि ये जो हल्का और भारी ये जो फॉर्मेट है दोस्तों यह किस पर डिपेंड करता है, ठीक है, हल्का और भारी, ठीक है। तो देखिए ये आपका डिपेंड करता है परमाणु क्रमांक पर, ठीक है। जिसका परमाणु जो क्रमांक है दोस्तों या एटॉमिक नंबर है जितना कम होगा वह तत्व उतना ही हल्का होगा, और जिसका एटॉमिक नंबर जितना ज्यादा होगा वो उतना ही भारी होगा, ठीक है। तो अगर आपसे कभी एग्जाम में इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं दोस्तों कि सबसे हल्का तत्व कौन सा है, निम्न में से निम्न में से सबसे भारी तत्व कौन सा है, तो वहां पर आपको उनका एटॉमिक नंबर कन्वर्ट करना है, ठीक है। देखिए एटॉमिक नंबर अगर सीक्वेंसली होगा तो एटॉमिक मास भी उसी के अकॉर्डिंग होगा और उसी के अकॉर्डिंग आप अपना आंसर सही कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे हल्का कौन सा होगा जिसका परमाणु क्रमांक सबसे कम है, एटॉमिक नंबर कम होता है, ठीक है। तो सबसे हल्का है हाइड्रोजन और दूसरा सबसे हल्का कौन सा है, हीलियम, ठीक है। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि तापमान का एसआई मात्रक क्या है, ठीक है। तो ये काफी बेसिक सा क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत सारे लोग इसमें गलती कराते हैं डिग्री सेल्सियस लगा के, लेकिन आपको सही याद रखना है कि तापमान का एसआई मात्रक क्या होता है, ये होता है केल्विन, ठीक है। केल्विन तापमान का एसआई मात्रक होता है, ठीक है। और डिग्री सेंटीग्रेड भी तापमान का ही एक मात्रक होता है, लेकिन वो एसआई मात्रक नहीं होता है। तो एसआई मात्रक क्या है, केल्विन है, ठीक है। अब कभी-कभी आपसे पूछ देगा दोस्तों कि केल्विन और सेल्सियस में क्या संबंध है, ठीक है। तो आपको याद रखना है C minus zero upon five equal to F minus thirty two upon nine, ठीक है। तो ये वाला फॉर्मूला आपको याद रखना है, ये इन दोनों के बीच में, सॉरी के माइनस दो सौ तिहत्तर, के माइनस दो सौ तिहत्तर अपॉन फाइव, ठीक है। ये आपको याद रखना है कि सेल्सियस और केल्विन के बीच में क्या संबंध होता है। अगर यह प्रश्न कभी आपसे पूछा जाता है तो सेल्सियस बराबर होता है दोस्तों क्या, केल्विन माइनस दो सौ तिहत्तर, ठीक है। तो यहीं से आप अगर जीरो डिग्री सेल्सियस बराबर आपसे पूछा जाएगा तो जीरो डिग्री सेल्सियस बराबर कितना केल्विन हो जाएगा दोस्तों। प्रश्न पूछा जाता है कि जीरो डिग्री सेल्सियस बराबर कितना केल्विन होगा, तो सेल्सियस की जगह आप जीरो रख देंगे बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर, ठीक है। तो दो सौ तिहत्तर इधर जाएगा तो जीरो डिग्री सेल्सियस बराबर कितना केल्विन हो जाएगा, दो सौ तिहत्तर केल्विन हो जाएगा। डायरेक्टली इस प्रकार के प्रश्न आपसे पूछ लेगा, आपसे पूछ देगा पंद्रह डिग्री सेल्सियस बराबर कितना केल्विन होता है, ठीक है। तो डायरेक्टली आपको डिग्री सेल्सियस को अगर आप केल्विन में कन्वर्ट करते हैं तो आपको डायरेक्टली जोड़ देना है, जैसे कि आपको पंद्रह डिग्री सेल्सियस बराबर कितना केल्विन निकालना है तो दो सौ तिहत्तर प्लस पंद्रह आप कर देंगे। तो ये जो फॉर्मूला होता है, ये रिलेशन होता है एक तापमान का, C minus zero upon five equal to F minus यानी कि Fahrenheit minus thirty two upon nine is equal to K minus दो सौ तिहत्तर अपॉन फाइव, ठीक है। ये फॉर्मूला होता है और इसी के अकॉर्डिंगली ये जो पैरामीटर है इनको चेंज किया जाता है। अगर आपसे पूछेगा कि सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में बदलो तो इस फॉर्मूले से बदलेंगे, फ़ारेनहाइट को केल्विन में बदलो तो इस फॉर्मूले से बदलेंगे। और यहाँ से भी एक प्रश्न एग्जाम में पक्का बनता है। अगला प्रश्न है हमारा दोस्तों कि टीयर्स गैस या आंसू गैस कौन सी होती है, किसे हम आंसू गैस के नाम से जानते हैं, तो ये होती है दोस्तों हमारी क्या, क्लोरोएसिटोफिनोन, ठीक है। जब भी कोई दंगे या कहीं पर भी दंगे वगैरह वगैरह होते हैं तो वहां पर पुलिस वाले क्या करते हैं दोस्तों, आंसू गैस, टीयर्स गैस का प्रयोग करते हैं ताकि लोग वहां से भाग जाए। तो आंसू गैस क्या होती है, यह क्लोरोएसिटोफिनोन होती है, क्या, क्लोरोएसिटोफिनोन। तो आपको जरूर याद रखना है दोस्तों, ठीक है। और लाफिंग गैस क्या होती है, इससे पहली वीडियो में बताया, कमेंट बॉक्स में जरूर करें। अगला प्रश्न है कि किस ईंधन या फ्यूल की हाई कैलोरीफिक वैल्यू होती है, यानी कि किस ईंधन की उच्च ऊष्मीयता होती है। तो हाइड्रोजन दोस्तों जो हमारा ईंधन है ना, उसकी हाई कैलोरीफिक वैल्यू होती है, इसी कारण हम हाइड्रोजन को फ्यूचर फ्यूल के नाम से भी जानते हैं, क्या, फ्यूचर फ्यूल। तो आपको ये चीज भी याद रखनी है कि फ्यूचर फ्यूल के नाम से हम किसे जानते हैं, किस ईंधन को हम फ्यूचर ईंधन के नाम से जानते हैं या भविष्य के ईंधन के नाम से जानते हैं, तो वो है हमारा हाइड्रोजन, ठीक है। और हाइड्रोजन की ही कैलोरीफिक वैल्यू काफी हाई होती है, ठीक है। अब बात आती है कि कैलोरी किसका मात्रक है, ठीक है। डायरेक्टली आपसे प्रश्न पूछेगा कि कैलोरी किसकी मात्रक है, तो ऊष्मा का मात्रक है क्या, ऊष्मा का मात्रक है क्या कैलोरी। और ऊष्मा का कौन सा मात्रक है, सीजीएस पद्धति का मात्रक है। ये जरूर आपको याद रखना है कि ऊष्मा का सीजीएस पद्धति का मात्रक क्या है, कैलोरी है, ठीक है। और एक कैलोरी बराबर कितना जूल होता है दोस्तों, एक कैलोरी बराबर होता है four point one eight.
जूल, ठीक है। तो ये सभी पॉइंट आपको नोट करने हैं। अगला प्रश्न है कि प्रकाश की चाल सर्वाधिक किस माध्यम में होती है, ठीक है। तो प्रकाश की चाल दोस्तों निर्वात में सर्वाधिक होती है और कितनी होती है, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। प्रकाश की चाल किस माध्यम में सबसे ज्यादा होती है, तो ये होती है निर्वात में। अब यहाँ से एक दूसरा प्रश्न आता है कि दोस्तों प्रकाश हमारा किस प्रकार क्या क्या है, एक तरंग है, ठीक है। तो प्रकाश किस प्रकार की तरंग है दोस्तों, एक प्रकार की मैकेनिकल वेव है, ठीक है। मैकेनिकल वेव यानी कि यांत्रिक तरंग है, और यांत्रिक तरंग के अंतर्गत भी दोस्तों ये अनुप्रस्थ तरंग है, ठीक है। क्या, किस प्रकार की तरंग, तरंग है, अनुप्रस्थ तरंग है, ठीक है। अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य दो, दो प्रकार की तरंग होती है, उनके वाइब्रेशन और एंगल पे डिपेंड करती है सब कुछ चीजें। तो हम डिटेल में कभी उसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि चाल निर्वात में सर्वाधिक होती है और किस प्रकार की तरंग है दोस्तों, ये एक प्रकार की प्रकाश अनुप्रस्थ तरंग है, ठीक है, यानी कि मैकेनिकल वेव। नेक्स्ट प्रश्न है, वह आवृत्ति जो मानव कान के लिए श्रव्य है, यानी कि मानव किस आवृत्ति तक की या किस फ्रीक्वेंसी तक की जो हमारी ध्वनियां होती है उसको सुन सकता है, ठीक है। तो 20 हर्ट्ज से लेकर दोस्तों 20 किलो हर्ट्ज तक, यानी कि 20 हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज तक की जो हमारी फ्रीक्वेंसी होती है वह हमारी ऑडिबल साउंड होती है, यानी कि श्रव्य ध्वनि होती है जो कि मानव सुन सकता है, ठीक है। अब एक आता है इसके अंतर्गत ही इनऑडिबल साउंड यानी कि अपश्रव्य ध्वनियां। तो 20 किलो हर्ट्ज से भी जो कम आवृत्ति की ध्वनियां होती है दोस्तों वह होती है क्या, अपश्रव्य ध्वनियां, ठीक है। और एक होती है पराश्रव्य ध्वनियां, यानी कि 20 किलो हर्ट्ज से अधिक की जो ध्वनियां होती है 20 किलो हर्ट्ज से, वह पराश्रव्य ध्वनियां होती है, ठीक है। इनको हम नहीं सुन पाते हैं। अगला प्रश्न है, आंख के लेंस की फोकस दूरी किसके कार्य से परिवर्तित होती है, ठीक है। तो आंख का जो हमारा लेंस होता है दोस्तों, आंख में मेनली कौन सा जो हमारा ह्यूमन आई रहती है, ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, यहाँ से प्रश्न आपसे बनेगा। ह्यूमन आई में कौन सा लेंस होता है, सबसे पहला तो हमारा यही पॉइंट बनता है, तो उत्तल लेंस होता है दोस्तों, क्या उत्तल लेंस होता है, ठीक है। उत्तल लेंस को हम अभिसारी लेंस भी कहते हैं, या फिर आप इसे कह सकते हैं कॉन्केव सॉरी कॉन्वेक्स लेंस होता है, ठीक है। क्या कॉन्वेक्स लेंस होता है, उत्तल लेंस हमारी आंख में, ठीक है। अब यहाँ पे प्रश्न पूछ गया गया है कि आंख के लेंस की फोकस दूरी किसके कार्य से परिवर्तित होती है, तो ये होती है हमारी क्या, सिलियरी मांसपेशी, यानी कि सिलियरी मसल्स होती है दोस्तों आंख के ही जस्ट ऊपर नीचे, जो कि हमारी आंखों को बंद क्लोज बंद क्लोज ये जो काम करती है, जिस पर ये टिकी हुई रहती है। तो आंख के लेंस की फोकस दूरी किसके कार्य से परिवर्तित होती है, सिलियरी मांसपेशी यानी कि सिलियरी मसल्स के द्वारा, ठीक है। और आंख में कौन सा लेंस यूज होता है, उत्तल लेंस, या जिसे हम कॉन्वेक्स लेंस भी कहते हैं, या फिर दोस्तों इसी को अभिसारी लेंस भी कहते हैं, ठीक है, क्योंकि ये एक स्थान पे जितने भी हमारी लाइट वेव है उससे क्या करता है, फोकस पे इकट्ठा करता है, ठीक है। इसी कारण इसे कॉन्वर्स लेंस भी कहते हैं, यानी कि अभिसारी लेंस भी कहते हैं, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि चालकत्व का एसआई मात्रक क्या होता है, तो चालकत्व या चालकता का एसआई मात्रक होता है दोस्तों क्या, महो, ठीक है। और महो को ही हम ओम इनवर्स के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो चालकता का एसआई मात्रक क्या होता है दोस्तों, वो होता है मोह। अब चालकता क्या होती है दोस्तों, प्रतिरोध का व्युत्क्रम, ठीक है, यानी कि प्रतिरोध क्या होता है, देखिए प्रतिरोध क्या होता है, जो कि धारा के मार्ग में अवरोध लगता है, यानी कि धारा को बहने से जो रोकता है उसे हम कहते हैं प्रतिरोध या फिर रेजिस्टेंस, ठीक है। तो चालकता क्या होगी या चालकत्व क्या होगा दोस्तों, तो चालकता ये होगी जो कि धारा को इजीली प्रोवाइड करेंगी, ठीक है। यानी कि कोई भी हमारा कंडक्टर है तो उसमें से जो हमारी करंट हो रही है वह इजीली प्रोवाइड होगी, जिसका चालकत्व या जिसकी चालकता जितनी ज्यादा होगी उतनी ज्यादा करंट उससे प्रवाहित होगी, ठीक है। इसी कारण दोस्तों जो हमारा सिल्वर होता है या कॉपर होता है या एल्यूमिनियम होता है, इसे बेस्ट कंडक्टर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो चालकत्व का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, मोह होता है, ठीक है। और इसी को हम ओम इनवर्स के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। और जी से इसे रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और चालकता के ही ऐसा ही मात्रा के रूप में सीमेंस को भी जाना जाता है, क्या? सीमेन, सीमेंस को भी जाना जाता है, सीमेन को, ठीक है। ये भी आपको जरूर नोट करना है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि मानव आंख के रेटिना पर बना गया, बनाया गया प्रतिबिंब कैसा होता है, ठीक है। तो ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है कि जो हमारा रेटिना होता है कि रेटिना पर बनाया गया प्रतिबिंब कैसा होता है दोस्तों, ये होता है वास्तविक और उल्टा, ठीक है, वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब होता है मानव के रेटिना पर जो बनता है, ठीक है। और आंख में कौन सा लेंस यूज होता है जो, जो कि मैंने आपको बता दिया दोस्तों, कौन सा होता है, उत्तल लेंस, ठीक है, जिसे हम कॉन्वर्स लेंस के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो ये जो आई वाला टॉपिक है ना दोस्तों, ये काफी इंपॉर्टेंट है, कभी हम इसके बारे में सिंगल से बात कर लेंगे, ठीक है। जो हमारा रेटिना क्या काम करता है, क्या चीज़ें होती है, ह्यूमन आई के पूरे स्पेक्ट्रम के बारे में हम कभी डिटेल से बात करेंगे, क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक है और सिलेबस में भी दिया गया है, ठीक है। और रेटिना क्या होता है, इसमें एक स्पेशल टाइप के सेल्स होते हैं दोस्तों, जो कि इलेक्ट्रिकल सिग्नल जनरेट करके माइंड तक क्या होता है हमारा उन सिग्नल्स को सेंड करते हैं, ठीक है। और ये रोशनी के द्वारा एक्साइटेड होते हैं, तो काफ़ी डिटेल्स में है, तो आपको यहाँ पर याद रखना है जो भी प्रतिबिंब बनता है वह वास्तविक और उल्टा बनता है, और इसी में कुछ सेल्स होते हैं, उसी सेल्स के माध्यम से जो हमारा प्रतिबिंब बनाया दोस्तों वो हमारे माइंड तक जाता है इलेक्ट्रिकल सिग्नल जनरेट करके, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं। अगला हमारा प्रश्न है कि किसी चश्मे के लेंस की पावर प्लस टू डायोप्टर है, ठीक है, तो इसकी फोकस दूरी क्या होगी, ठीक है। तो आपने लेंस की पावर यानी कि लेंस की शक्ति और फोकस दूरी में एक संबंध पड़ा होगा कि लेंस की शक्ति बराबर होता है वन अपॉन फोकस दूरी, ठीक है, यानी कि फोकस दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होती है क्या, लेंस की पावर, ठीक है। तो पी बराबर वन बाई एफ होता है और ये किस किस मात्रक में होता है, तो मीटर, ठीक है। अब देखिए क्या लिखा गया कि लेंस की पावर टू डायोप्टर है, ठीक है, तो आपको फोकस दूरी पूछी गई है, तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, वन बाई पी हो जाएगा। तो वन बाई पी कितना दिया गया आपको, पी दिया गया आपको दो डायोप्टर, ठीक है। तो ये मीटर में होता है, अगर आप मीटर में इसे निकालेंगे फोकस दूरी तो आ जाएगी क्या, पॉइंट फाइव मीटर, ठीक है। अगर आप सेंटीमीटर में निकालना चाहते हैं तो एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर होता है और सेंटीमीटर में हो जाएगा क्या, पचास सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये सभी लोगों को पता होगा, डायरेक्टली आपसे इस प्रकार का प्रश्न नहीं पूछ लेगा कि लेंस की शक्ति और फोकस दूरी में क्या संबंध है, तो दोनों एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं, ठीक है। तो P is equal to one by F होता है। अगला प्रश्न है कि लेंस की शक्ति का एसआई मात्रा क्या है, तो ये डायोप्टर है, तो सभी को पता होगा, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि प्रकाश जब पारदर्शी जो परत से आंख में प्रवेश करता है तो वह किस भाग में एंटर करता है, ठीक है। तो प्रकाश जब भी हमारी पारदर्शी परत से आंख के अंदर को प्रवेश करता है तो वो कॉर्निया में एंटर करता है, ठीक है। कहाँ पे एंटर करता है दोस्तों, कॉर्निया में, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको जरूर याद है। अब कॉर्निया में मेनली दोस्तों पांच प्रकार की लेयर्स बनी होती हैं, ठीक है, और ये पारदर्शी होता है, और इसी कारण प्रकाश प्रकाश यहाँ से जब एंटर करता है तो वो किस भाग में एंटर करता है यही पूछा गया, तो कॉर्निया में एंटर करता है, ठीक है। पांच लेयर्स का बना होता है और कॉर्निया में ही दोस्तों क्या होता है, प्रकाश का अपवर्तन भी होता है, ठीक है। लगभग लगभग फिफ्टी सिक्सटी फाइव से लेकर सेवेंटी फाइव परसेंट तक प्रकाश का अपवर्तन करता है हमारा क्या, कॉर्निया, ठीक है। और फाइव लेयर्स होती है, सभी लेयर्स का इसमें अलग अलग कार्य होता है, ठीक है। और जब हमारी एक प्रश्न और यहाँ से बनता है दोस्तों कॉर्निया से, जब भी हम अपनी आई डोनेट करते हैं, यानी कि जब हम आंख अपनी डोनेट करते हैं ना, आंख जैसे आंख डोनेट करते हैं काफी सारे लोग, तो आंख डोनेट करते टाइम उसका कौन सा भाग डोनेट किया जाता है, तो कॉर्निया को ही दोस्तों डोनेट किया जाता है, ठीक है, किसे, कॉर्निया को, ठीक है। ये पॉइंट जरूर याद रखना है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि बैरोमीटर की रीडिंग में अचानक गिरावट का कारण क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले आती है बैरोमीटर क्या होता है, ठीक है। तो बैरोमीटर दोस्तों वायुमंडलीय दाब को मापने का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो वायुमंडलीय दाब को किसके द्वारा मापा जाता है, यह प्रश्न भी एग्जाम में पूछा जाता है आपने बैरोमीटर को, ठीक है। अब बैरोमीटर की रीडिंग होती है, एक मापक इंस्ट्रूमेंट है, तो इसकी रीडिंग होगी। अगर इसकी रीडिंग में अचानक गिरावट आ रही है दोस्तों, ये तूफान का संकेत है, ठीक है। अगर इसकी रीडिंग में धीरे धीरे गिरावट आ रही है तो ये वर्षा का संकेत है, और अगर इसकी रीडिंग धीरे धीरे बढ़ रही है तो इसका मतलब क्या है, मौसम साफ होगा, ठीक है। जो भी हमारी मौसम से रिलेटेड भविष्यवाणी होती है मेनली उसमें बैरोमीटर का एक महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है, ठीक है, क्योंकि ये वायुमंडलीय दाब को मापता है। अगर इसकी जो रीडिंग है उसमें अचानक से गिरावट आ रही है तो इसका मतलब तूफान आने वाला है, इसी कारण भविष्यवाणी हो जाती है। और धीरे धीरे घट रही है तो वर्षा का मौसम हो सकता है, और धीरे धीरे अगर रीडिंग बढ़ती है तो इसका मतलब है मौसम साफ रहेगा, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि सर्वदाता रक्त समूह यानी कि यूनिवर्सल डोनर के नाम से, यूनिवर्सल डोनर ब्लड ग्रुप के नाम से किसे जाना जाता है, तो ओ ग्रुप, ठीक है। ओ ग्रुप को हमारा यूनिवर्सल डोनर ग्रुप के नाम से जाना जाता है, ठीक है, यानी कि ओ रक्त समूह, ठीक है। और वहीं दूसरा हमारा प्रश्न है अगला कि सर्वग्राही रक्त समूह यानी कि यूनिवर्सल एक्सेप्टर ब्लड ग्रुप के नाम से किसे जाना जाता है, तो ए बी ग्रुप को दोस्तों यूनिवर्सल एक्सेप्टर ब्लड ग्रुप के नाम से जाना जाता है, ठीक है। यानी कि ओ ब्लड ग्रुप दोस्तों एक ऐसा ब्लड ग्रुप है जो कि अन्य सभी ब्लड ग्रुप वालों को अपना खून डोनेट कर सकता है, ठीक है। और ए बी क्या है दोस्तों, ए बी एक ऐसा ब्लड ग्रुप है जो कि अन्य सभी से ब्लड को एक्सेप्ट कर सकता है, ठीक है। तो ओ सबको दे सकता है और ए बी क्या है, सबसे ले सकता है। इसी कारण इन्हें यूनिवर्सल डोनर और यूनिवर्सल एक्सेप्टर कहा गया, और ये भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है, ठीक है। और ब्लड वाला टॉपिक भी काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एक प्रश्न आपको यहाँ से जरूर, जरूर देखने को मिलेगा, एक या दो प्रश्न, ठीक है। और रक्त समूह से खासकर कि क्या क्या होते हैं, एंटीजन, एंटीबॉडीज, ठीक है, वगैरह वगैरह, तो आप डिटेल में पढ़ लीजिएगा, बुक्स में आपको सब मिल जाएगा। या फिर अगर आगे मुझे टाइम मिलेगा तो मैं आपके लिए स्पेसिफिकली इन इन टॉपिक्स पर भी वीडियो बना दूंगा, ठीक है, जो कि काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जहां से एग्जाम में प्रश्न पूछा ही पूछा जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, देखिए ब्लड ग्रुप से रिलेटेड है कि कौन सा रक्त समूह एंटीजन नहीं बनाता है, ठीक है। तो एंटीजन और एंटीबॉडी क्या होती है तो कभी डिटेल में बात करेंगे। तो कौन सा रक्त समूह है जो एंटीजन नहीं बनाता है, तो वो जो हमारा रक्त समूह है दोस्तों वह एंटीजन नहीं बनाता है, ठीक है। और ऐसी कौन सा रक्त समूह है जो एंटीबॉडी नहीं बनाता है, तो एंटीबॉडी नहीं बनाता है दोस्तों कौन सा, ए बी, ठीक है। तो जो आपका यूनिवर्सल डोनर है यानी कि जो सर्वदाता रक्त समूह है वह एंटीजन नहीं बनाता है, और जो सर्वग्राही रक्त समूह है ए बी वह क्या है, एंटीबॉडी नहीं बनाता है, ठीक है। इसके अलावा जो भी हमारे ब्लड ग्रुप होते हैं ए बी ए, जो ए और बी जो होते हैं वह एंटीजन और एंटीबॉडी दोनों बनाते हैं, ठीक है। ये पॉइंट भी आपको जरूर नोट करना है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है दोस्तों, ये होती है फीमर, ठीक है। कहाँ पाई जाती है, जांघ में पाई जाती है, ठीक है। और ये प्रश्न काफी बार प्रीवियसली पूछे भी गए हैं दोस्तों, सभी प्रश्न आपको एग्जाम में मिल जाएंगे, ठीक है। प्रीवियसली अगर आप क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे तो, तो इसी कारण मैं यहाँ पे इनको आपको करा रहा हूँ कि किस प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। थोड़ा सा आपको ईजी लग रहे होंगे क्योंकि आपने पढ़े हुए हैं, ठीक है। लेकिन पेपर भी दोस्तों इसी प्रकार से आएगा, थोड़ा क्वेश्चन आपके ईजी होंगे, कुछ क्वेश्चन आपके हार्ड होंगे, कुछ क्वेश्चन आपके बहुत हार्ड होंगे जो कि मेरिट को कम करते हैं ऑब्वियसली, कुछ क्वेश्चन आपके काफी सरल होते हैं जो कि एक मिनिमम मार्क्स कोई भी बंदा जो पढ़ा लिखा नहीं है वो भी दोस्तों बीस से तीस नंबर ले आता है, तो वो उन्हीं क्वेश्चन की वजह से लाता है, ठीक है। तो मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है फीमर, कहाँ पाई जाती है, जांघ में, ठीक है। वहीं दूसरा अगला प्रश्न है कि मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है, वो होती है दोस्तों स्टेपीज, ठीक है। इसे स्टेप्स या स्टेपीज भी कर सकते हैं आप यहाँ पे। कहाँ पाई जाती है, कान में पाई जाती है, ठीक है। क्या मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कान में, स्टेपीज, सबसे बड़ी हड्डी फीमर जांघ में। अगला प्रश्न है कि आरबीसी का जीवन काल कितना होता है, यानी कि जो हमारा लाल रक्त कणिकाएं हैं उनका जीवन काल कितना होता है दोस्तों? वो होता है 120 दिन, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, आरबीसी का जीवन काल कितना होता है? 120 दिन होता है, ठीक है। और आरबीसी को ही इरेथ्रोसाइट के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से? इरेथ्रोसाइट। तो प्रश्न डायरेक्टली इस प्रकार से भी आपसे प्रश्न पूछ लेगा कि दोस्तों इरेथ्रोसाइट्स का जीवन काल कितना होता है, तो ये होता है 120 दिन, ठीक है। ऐसे डब्ल्यूबीसी का जीवन काल कितना होता है दोस्तों? जो हमारी श्वेत रक्त कणिकाएं हैं डब्ल्यूबीसी, उनका जीवन काल कितना होता है? वो होता है 10 से 13 दिन, ठीक है। और डब्ल्यूबीसी को ही ल्यूकोसाइट के नाम से भी जाना जाता है, तो ल्यूकोसाइट का कार्यकाल कितना होता है, मतलब जीवन काल कितना होता है, वो होता है 10 से 13 दिन, ठीक है। तो डायरेक्टली इस प्रकार से भी आपसे प्रश्न पूछ देगा, इरेथ्रोसाइट किसका दूसरा नाम है, ल्यूकोसाइट किसे कहते हैं, ठीक है, थ्रोम्बोसाइट किसे कहते हैं, जो कि हमारा प्लेटलेट्स होता है उसे हम थ्रोम्बोसाइट भी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, गुर्दा या लीवर की कार्यात्मक इकाई क्या है, ठीक है। तो गुर्दा या लीवर की कार्यात्मक इकाई के रूप में या फिर फंक्शनल यूनिट, ठीक है, लीवर की फंक्शनल यूनिट भी आप इसे कह सकते हैं, कौन सी है? नेफ्रॉन है, ठीक है। क्या है? नेफ्रॉन। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों कि मानव शरीर का रक्त बैंक किसे कहा जाता है, यानी कि ब्लड बैंक, जो हमारी ह्यूमन बॉडी बॉडी है उसका ब्लड बैंक के नाम से किसे जाना जाता है? तो प्लीहा को दोस्तों ब्लड बैंक के नाम से जाना जाता है, किसे? प्लीहा को। नेक्स्ट प्रश्न है कि आरबीसी का कब्रिस्तान किसे कहा जाता है दोस्तों? आरबीसी का कब्रिस्तान, तो प्लीहा को ही दोस्तों आरबीसी का कब्रिस्तान भी कहा जाता है या लाल रक्त कणिकाओं का कब्रिस्तान भी कहा जाता है, ठीक है। और ब्लड बैंक भी या शरीर का ब्लड बैंक या रक्त बैंक भी प्लीहा को ही कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? काफी इंपोर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, टाइलिन पाया जाता है कहाँ पे? लार में, ठीक है। जो हमारी लार होती है, जीभ में जो लार जो कि श्लेष्मा वगैरह वगैरह चिपचिपा बनाए रखता है, ठीक है, तो ये क्या होती है? टाइलिन होता है इसमें, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मनुष्यों में गुणसूत्रों की कुल संख्या कितनी है दोस्तों? तो मनुष्य में टोटल 46 गुणसूत्र पाए जाते हैं, ठीक है, जिसमें से बाईस जो बाईस बाईस जो गुणसूत्र होते हैं दोस्तों, मतलब दो पेयर्स में पाए जाते हैं, फोर्टी सिक्स तेईस तेईस के पेयर्स में, ठीक है। और इसमें से जो बाईस गुणसूत्र होते हैं ना, ये सेम होते हैं, ठीक है, बाईस बाईस सेम होते हैं मेल और फीमेल में, ठीक है। लेकिन जो तेईसवां होता है वह मेल में होता है क्या? एक्स वाई, ठीक है, और फीमेल में होता है क्या? तेईसवां एक्स एक्स, ठीक है। और यही एक्स वाई और एक्स जो हमारा वाई ग्रुप है, जो हमारा फादर जो भी पुरुष रहता है उसका जो वाई वाई जो क्रोमोसोम होता है वही निर्धारण करता है कि लड़का होगा या लड़की होगी, ठीक है। तो एक्स वाई एक्स एक्स, ठीक है, ये कभी डिटेल में बात करेंगे, लेकिन आपको फिलहाल ये याद रखना है कि गुणसूत्रों की कुल संख्या कितनी है, फोर्टी सिक्स है, जिसमें से तेईस तेईस के दो पेयर्स में पाए जाते हैं, ठीक है। बाईस बाईस दोनों में सेम होते हैं दोस्तों, मेल फीमेल में, ठीक है। और जो तेईसवां होता है वह जो मेल्स में कौन सा होता है, एक्स वाई होता है, और फीमेल्स में कौन सा होता है, एक्स एक्स होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से प्रश्न आपसे पूछ लेगा कि मनुष्यों के कुल गुणसूत्रों में जो हमारा तेईसवां गुणसूत्र होता है जो कि अलग होता है, ठीक है, महिलाओं और पुरुषों में, तो उसमें किस क्या क्या पाए जाते हैं, ठीक है, एक्स वाई एक्स एक्स इस टाइप से आपसे पूछ सकता है। अगला प्रश्न है कि आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है, तो घेंगा रोग होता है दोस्तों आयोडीन की कमी से, ठीक है, घेंगा रोग। अगला हमारा प्रश्न है कि स्वच्छ जो हमारा स्वस्थ मनुष्य होगा दोस्तों, फिट जो हमारा बॉडी होगी, कोई भी आदमी होगा, उसका ब्लड प्रेशर कितना होता है, यानी कि रक्तदाब क्या होता है दोस्तों, वो होता है 80 से लेकर 120 एम एम एच जी तक, ठीक है। तो 80 जो होता है मिनिमम होता है और 120 क्या होता है मैक्सिमम होता है, ठीक है। तो स्वस्थ मनुष्य का रक्तदाब कितने के बीच में होना चाहिए दोस्तों, अस्सी से लेकर 120 के बीच में, ठीक है। इसे आप लोगों ने देखा होगा 80 बाई 120 एम एम एच जी करके भी कहीं कहीं लिखा रहेगा, ठीक है। और रक्तदाब ब्लड प्रेशर को मापा किससे जाता है दोस्तों, स्फिग्मोमैनोमीटर, क्या स्फिग्मो मैनोमीटर के द्वारा रक्तदाब या ब्लड प्रेशर को मापा जाता है, ठीक है। और सभी प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि जल प्रदूषण को किसमें मापा जाता है, ठीक है। तो जल प्रदूषण को बीओडी यानी कि बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड के द्वारा मापा जाता है। क्या? जल प्रदूषण, बीओडी यानी कि बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। अगला प्रश्न है कि विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? तो 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और ओजोन परत की मोटाई को किसमें नापा जाता है दोस्तों? डॉप्सन में मापा जाता है, ठीक है। तो विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर और ओजोन परत की मोटाई को डॉप्सन में मापा जाता है, ठीक है। और ओजोन परत क्या करती है दोस्तों? जो भी पराबैंगनी किरणें आती है उन्हें वो रिफ्लेक्ट करती है, ठीक है। तो ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ओजोन जो हमारी परत होती है कौन से मंडल में पाई जाती है? तो समताप मंडल में पाई जाती है। अगला प्रश्न है, वायुमंडल की सबसे निचली परत जिसमें मौसमी परिवर्तन होते हैं, ठीक है। तो वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? सबको पता है ट्रोपोस्फेयर यानी कि क्षोभ मंडल है, और मौसमी परिवर्तन भी इसमें ही होते हैं, ठीक है। तो क्षोभ मंडल वायुमंडल की सबसे निचली परत है जिसमें मौसमी परिवर्तन होते हैं, ठीक है। यानी कि वर्षा, बादल बनना वगैरह वगैरह सब कहाँ होता है? ये होता है ट्रोपोस्फेयर यानी कि क्षोभ मंडल में, ठीक है। और जो छोटे छोटे हमारे जहाज होते हैं ये सब चीजें भी कहाँ पे चलती है? ट्रोपोस्फेयर में ही चलती हैं। अगला प्रश्न है कि जैविक समुदाय में प्रथम उपभोक्ता कौन होता है दोस्तों, ठीक है। तो जैविक समुदाय यानी कि जो हमारा बायोटिक कंपोनेंट, जो बायोटिक ग्रुप होता है हमारा जैविक समुदाय, इसमें प्रथम उपभोक्ता कौन होता है इनका, यानी कि प्रथम जो हमारा कंज्यूमर होता है वह कौन होता है? वह होता है दोस्तों क्या? शाकाहारी होते हैं, ठीक है। शाकाहारी प्रथम उपभोक्ता होते हैं। और द्वितीय उपभोक्ता कौन से होते हैं? ये होते हैं मांसाहारी, ठीक है। और तृतीय उपभोक्ता कौन से होते हैं? ये होते हैं सर्वाहारी, यानी कि जो शाकाहारी भी खाते हैं और मांसाहार भी खाते हैं। तो हम लोग क्या हैं? सर्वाहारी हैं, ठीक है। तो तीन प्रकार के उपभोक्ता होते हैं, ठीक है। जब हम पढ़ेंगे आप इन्वायरमेंट पर टॉपिक है, ठीक है, इकोसिस्टम के अंतर्गत आता है, मेनली पारिस्थितिक तंत्र के अंतर्गत आता है, ठीक है, जिसमें हमारा एक एबायोटिक कंपोनेंट होता है, अजैविक घटक होता है, और दूसरा होता है बायोटिक घटक यानी कि जैविक घटक, ठीक है। अब जैविक घटक भी हमारे दो टाइप के होते हैं, होते हैं स्वपोषी, एक होती है परपोषी। स्वपोषी ऐसे होते हैं जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, परपोषी दूसरों पर डिपेंड रहते हैं। तो परपोषी के ही अंतर्गत आती है हमारी दोस्तों क्या? कंज्यूमर्स, ठीक है। कंज्यूमर यानी कि जो दूसरों पर डिपेंड रहते हैं, ठीक है। और जो हमारा स्वपोषी होते हैं उन्हें प्रोड्यूसर कहा जाता है, क्योंकि वो वो कुछ भी चीज़ें प्रोड्यूस करते हैं, जैसे कि हमारा यूग्लिना हो गया, प्लांट हो गया, एल्गी हो गई, ये सब चीज़ें क्या होती है, कुछ भी चीज़ें प्रोड्यूस कर रही हैं, इसी कारण इन्हें स्वपोषी या या प्रोड्यूसर कहा जाता है, क्योंकि अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। और परपोषी क्या होते हैं, स्वपोषी के ऊपर डिपेंड रहते हैं, इन्हीं कारण इन्हें उपभोक्ता कहा जाता है। तो प्रथम उपभोक्ता कौन है? शाकाहारी होते हैं, ठीक है, जिसमें बैक्टीरिया, केंचुआ है। द्वितीय उपभोक्ता कौन से होते हैं? मांसाहारी होते हैं, जैसे कि कवक हो गया, फीट हो गया। तृतीय उपभोक्ता सर्वाहारी होते हैं, जैसे कि हम हो गए, मानव हो गया, कुत्ता, ये सब चीजें सर्वाहारी में आते हैं, ठीक है। एक कौवा, ठीक है, एक बार ये प्रश्न भी आता है दोस्तों, कौवा, ठीक है, ये प्रश्न पूछा गया था एग्जाम में कि कौवा क्या है, शाकाहारी है, मांसाहारी है, सर्वाहारी है या सभी है, ठीक है। तो कौवा क्या है, ये भी आपको याद रखना है, सर्वाहारी है, ठीक है, सर्वाहारी, ठीक है, इसे तृतीय उपभोक्ता के ग्रुप में आता है। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा प्रश्न कि वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम कब पारित हुआ था? तो 1972 में दोस्तों वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट पारित हुआ था। कब? 1972 में। अगला प्रश्न है कि झूम खेती किससे संबंधित है दोस्तों? तो झूम खेती पहाड़ी क्षेत्रों से संबंधित है, ठीक है, और मेनली जनजातियों के द्वारा, जो कि घुमक्कड़ प्रजाति के लोग होते हैं, उनके द्वारा झूम खेती की जाती है। झूम खेती में क्या होता है दोस्तों, कहीं पर जैसे कि जंगल है तो वहां पर लोग जाएंगे, जंगल वंगल साफ करेंगे, वहाँ पर दो दो से तीन साल तक खेती करेंगे, ठीक है। उसके बाद जमीन की उर्वरता खत्म होते ही वो दूसरी जगह चले जाएंगे, वहाँ पर भी वैसा ही करेंगे। झूम खेती को स्थानांतरित खेती भी कहा जाता है, यानी कि एक्सचेंज, दो तीन साल एक जगह पे खेती होती है फिर दूसरी जगह पे, फिर दो तीन साल एक दिन एक दो जगह पे खेती होती है फिर दूसरी जगह, ठीक है। क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इन स्थानों पर भूमि की उर्वरकता थोड़ा सा कम होती है और खत्म हो जाती है धीरे धीरे, इसी कारण वो झूम खेती या फिर स्थानांतरित खेती करते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि वातावरण के लिए सर्वाधिक हानिकारक गैस कौन सी है, तो वो होती है हमारी सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है। एसओ टू वातावरण के लिए सर्वाधिक हानिकारक गैस है, ठीक है। और सल्फर डाइऑक्साइड ही दोस्तों मैंने आपको बताया था क्या, अम्ल वर्षा, अम्ल वर्षा कराने में भी एक महत्वपूर्ण योगदान रहता है किसका, सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड है एन टू का, ठीक है। ये भी आपको डायरेक्टली नोट करना है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सीएनजी का प्रमुख घटक कौन सा होता है, ठीक है। तो सीएनजी यानी कि कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, ठीक है, तो इनका इसका प्रमुख घटक होता है क्या, मीथेन, सी एच फोर, ठीक है। अगर आपको मीथेन ऑप्शन में नहीं मिलेगा तो आप एथेन भी कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि मीथेन और एथेन दोनों ऐसे सीएनजी के घटक होते हैं, लेकिन जो प्रमुख घटक होता है वो कौन, कौन सा होता है, मीथेन होता है, ठीक है। ऐसी एलपीजी यानी कि लिक्विड पेट्रोलियम गैस का प्रमुख घटक कौन सा होता है दोस्तों, तो लिक्विड पेट्रोलियम गैस का प्रमुख घटक होता है क्या, ब्यूटेन, ठीक है। ब्यूटेन का फॉर्मूला होता है सी फोर एच टेन, ठीक है। अगर आपको ब्यूटेन ऑप्शन में नहीं मिलेगा तो आपको प्रोपेन भी आप मार सकते हैं, ठीक है। तो दोनों घटक होते हैं ब्यूटेन और प्रोपेन, लेकिन ब्यूटेन क्या होता है, प्रमुख घटक होता है, यानी कि अधिक मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। तो सीएनजी का प्रमुख घटक है क्या, मीथेन, और एलपीजी यानी कि लिक्विड पेट्रोलियम गैस का प्रमुख घटक है क्या, ब्यूटेन, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है इकोलॉजी के फादर कौन है, ठीक है। पारिस्थितिकी के पिता किसे जाना जाता है, तो रिटर को दोस्तों पारिस्थितिकी के पिता के रूप में जाना जाता है, ठीक है। और इन्होंने दोस्तों उस टाइम पे पारिस्थितिकी वर्ड ना देकर ऑक्योलॉजी नामक शब्द दिया था, और इसी कारण इन्हें पारिस्थितिकी के पिता के नाम से जाना जाता है। पारिस्थितिकी यानी कि हम लोग जो भी दोस्तों डिजर्व कर रहे हैं, मानव हो गया, कोई भी एनिमल हो गया, वह परिस्थिति या पर्यावरण से किस तरीके से संबंधित है, इसी को बोलते हैं हम क्या, पारिस्थितिकी, ठीक है। अगला प्रश्न है भारतीय पारिस्थितिकी के पिता कौन है दोस्तों, तो रामदेव मिश्रा जी भारतीय पारिस्थितिकी के पिता है कौन, रामदेव मिश्रा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि परिस्थितिकी पारिस्थितिकी की स्मॉलेस्ट यूनिट क्या होती है दोस्तों, सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है, वो होती है ऑर्गेनिज्म यानी कि जीव, ठीक है। ऑर्गेनिज्म यानी कि जीव पारिस्थितिकी की सबसे छोटी इकाई के रूप में जानी जाती है। अगला प्रश्न है कि रेडियो एक्टिव किरणों को पृथ्वी पर आने से कौन रोकता है दोस्तों, तो आयन मंडल के द्वारा रेडियो एक्टिव किरणों को पृथ्वी पर आने से रोका जाता है, ठीक है। किसके द्वारा, आयन मंडल के द्वारा रेडियो एक्टिव किरणों को पृथ्वी पर आने से रोका जाता है। और हमारा आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्या, एक आहार श्रृंखला में तीसरा पोषी स्तर कौन होता है, ठीक है। तो किसी भी आहार श्रृंखला में दोस्तों जो हमारा तीसरा पोषी स्तर होता है वो क्या होता है, मांसाहारी प्राणी होता है, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको जरूर याद रखना है। आगे एक इकोलॉजिकल पिरामिड होता है दोस्तों, पारिस्थितिक पिरामिड होता है, उसके आधार पर ये सब चीजें डिजर्व करते हैं कि कौन किसको खाता है, किस टाइप से इसकी चैन चल रही है, ठीक है। तो वो सब चीजें कभी हम बाद में बात करेंगे, फूड चैन के नाम से हम उसे, उसे जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि एक आहार श्रृंखला में तीसरा पोषी स्तर कौन होता है, वो होता है मांसाहारी प्राणी, ठीक है। तो आज के क्वेश्चन थे दोस्तों हमारे, I hope थोड़ा सा आपको अच्छे लगे होंगे प्रश्न, ठीक है, क्योंकि सभी प्रीवियसली एग्जाम्स में पूछे गए हैं, ठीक है। तो आज का हमारा पांचवा पार्ट हो गया दोस्तों। और देखिए वीडियो थोड़ा सा छोटी छोटी बनाता हूँ मैं, थोड़ा सा तेज बोलता हूँ। अगर आपको स्पीड की प्रॉब्लम है तो आप वीडियो का जो ऊपर आपके पास ऑप्शन आता है स्पीड कम करने का या इंक्रीज करने का, ठीक है। तो वहाँ से आप स्पीड कम करके आसानी से समझ सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों एक्सप्लेन करने के लिए देखिए साइंस एक ऐसा सब्जेक्ट है ना कि आपको आपका बेस स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, ठीक है। अगर आपका बेस स्ट्रॉन्ग है तभी आप पढ़ सकते हैं। और मेरा ऐसा मानना है दोस्तों कि सभी लोग ट्वेल्थ साइंस से किए हुए हैं तभी आप लोगों ने ये फॉर्म भरा है, ठीक है। तो आपको बेसिक चीज नॉलेज होगी साइंस की नाइन टेंथ की, क्योंकि आपने ट्वेल्थ में भी पढ़ी हुई है। तो इस प्रकार के प्रश्नों को आप सॉल्व कर सकते हैं, वरना आप एनसीईआरटी पढ़ सकते हैं, वहां से आप समझ सकते हैं, क्योंकि वीडियो में एक एक पॉइंट काफी डिस्क्राइब करने के लिए टाइम नहीं रहता है, ठीक है। जब हम स्पेसिफाइडली कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे दोस्तों, अगर आप लोगों का निरंतर सपोर्ट मिलता रहा, अगर आप लोग वीडियो को शेयर करते हैं या व्यूज थोड़ा सा हमारे लिए भी अच्छे आते हैं दोस्तों, तो निरंतर मैं आपको वीडियो देने का प्रयास करता रहूंगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you, thanks for watching video. और अगर वीडियो पसंद आती है तो यार शेयर जरूर करें, लाइक जरूर करें, ताकि थोड़ा सा हमें भी मोटिवेशन होता है। शेयर करेंगे तो यार और भी थोड़ा सा हमें भी ऐसा एफर्ट मिलता है कि यार चलो हाँ और वीडियोज़ बनाई जाए, लोगों को पसंद आ रही है, लोग देख रहे हैं, उनकी हेल्प हो रही है, ठीक है। तो जरूर आप लोग कर सकते हैं शेयर अगर आप करना चाहते हो। तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you, thanks for watching video, see you next time.